ताल्लुक कौन रखता है किसी नाकाम से, लेकिन मिले जो कामयाबी सारे रिश्ते बोल पड़ते हैं। मेरी खूबी पे रहते हैं यहाँ अहले जबां खामोश, मेरे ऐबों पे चर्चा हो तो गूँगे बोल पड़ते हैं। गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का Study with Gyan Prakash के मॉर्निंग न्यूज़ सेशन में। आज की तारीख है 12 फरवरी 2019 और शुरू करते हैं आज का मॉर्निंग न्यूज़। फ्रेंड्स, सबसे पहले जो खबर यहाँ पर है वो खबर जुड़ी हुई है इलाहाबाद हाईकोर्ट के विज्ञापन संख्या जो कि जारी हुई थी 15 दिसंबर 2018 में। इसमें असिस्टेंट रिव्यू ऑफिसर और इसी के साथ साथ ड्राइवर के लिए जो पद थे और एडिशनल प्राइवेट सेक्रेटरी के भी पोस्ट थी, तो इसकी जो एग्जाम डेट है वो डिक्लेयर कर दी गई है और एक नोटिस इसके लिए इलाहाबाद हाई कोर्ट के ऑफिशियल जो वेबसाइट है वहाँ पर लगा दी गई है। तो यहाँ पर आपको बता दें कि जो असिस्टेंट रिव्यू ऑफिसर की परीक्षा होनी है और इसी के साथ साथ जो परीक्षा होनी है ड्राइवर के लिए, तो दोनों परीक्षाएँ अब 24 फरवरी 2019 को होगी और इसी के साथ एडिशनल प्राइवेट सेक्रेटरी की जो परीक्षा होनी है वो 25 फरवरी 2019 को संपन्न होगी। ठीक है, और इसी के साथ फ्रेंड्स आगे बढ़ते हैं और एक अगली न्यूज, हाँ ये भी आपको बता दें कि इसके लिए जो ई एडमिट कार्ड हैं वो थोड़े जल्दी डाउनलोड होने शुरू हो जाएँगे, तो थोड़ा सा इंतजार कर लीजिए, आपको बाकी की सारी इन्फॉर्मेशन आपके एडमिट कार्ड पर अवेलेबल करवा दी जाएगी। तो फ्रेंड्स अब आगे बढ़ते हैं और अब बात करते हैं उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग के द्वारा जो परीक्षा आयोजित की जा रही है अधीनस्थ कृषि सेवा वर्ग तीन प्राविधिक सहायक वर्ग सी की परीक्षा। तो फ्रेंड्स इसके बारे में अगर हम बात करें तो परीक्षा 19 फरवरी को हो रही है, दिन में 10 बजे से लेके 12 बजे के बीच में परीक्षा करवा दी जाएगी और चार जनपद होंगे, लखनऊ, कानपुर नगर, वाराणसी और आगरा में परीक्षा आयोजित की जाएगी। जो प्रश्नगत परीक्षा हेतु निर्धारित परीक्षा योजना और पाठ्यक्रम होगा वो वही होगा जैसा कि प्रश्नगत पदों के विज्ञापन संख्या तीन परीक्षा 2018 में अनंतिम पाठ्यक्रम के रूप में प्रकाशित किया जा चुका है। तो उक्त परीक्षा के लिए प्रश्न पत्र निर्गत किए जाने के संबंध में अभ्यर्थियों को पृथक से जल्दी आपको सूचित कर दिया जाएगा। और इसी के साथ फ्रेंड्स जो अगली खबर है वो जुड़ी हुई है अड़सठ हजार पाँच सौ शिक्षक भर्ती से। इसमें परीक्षार्थियों ने कहा है कि सचिव के आश्वासन के बाद भी परिणाम घोषित नहीं हो रहा है और इसीलिए वो पुनर्मूल्यांकन के लिए घेराव कर रहे हैं बार बार आयोग का। और सचिव की ओर से बीते सप्ताह परिणाम घोषित किए जाने के आश्वासन के बाद भी परिणाम की घोषणा नहीं होने पर परीक्षार्थियों ने परीक्षा नियामक कार्यालय पर जमकर प्रदर्शन भी किया है। एक न्यूज ये भी निकल के आ रही है कि उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग यूपीपीएससी चिकित्सा शिक्षा विभाग के तहत डेंटल सर्जन के 33 पदों पर भर्ती करने जा रहा है। इसके लिए आयोग ने सोमवार को इंटरव्यू का कार्यक्रम जारी कर दिया है। इंटरव्यू 25 से 28 फरवरी तक आयोजित किया जाएगा। सभी अभ्यर्थियों के साक्षात्कार ज्ञाप आयोग की वेबसाइट पर अपलोड कर दिए गए हैं। इंटरव्यू 25, 26, 27 एवं 28 फरवरी को सुबह 9 बजे से शुरू होंगे।
तो फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको बता दें कि शिक्षक भर्ती सीबीआई जांच का आदेश खारिज, मतलब ये है कि इलाहाबाद हाईकोर्ट की लखनऊ खंडपीठ ने प्रदेश में सहायक शिक्षकों के अड़सठ हजार पाँच सौ पदों पर भर्ती प्रक्रिया में कथित गड़बड़ी को लेकर एकल पीठ द्वारा पारित सीबीआई जांच के आदेश को रद्द कर दिया है। डिवीजन बेंच ने पहले ही 11 दिसंबर 2018 को एकल पीठ के उक्त आदेश पर अंतरिम रोक लगा दी थी और साथ ही सीबीआई को इस मामले में दर्ज की गई प्राथमिकी के संदर्भ में कोई कार्रवाई करने से रोक दिया था। चीफ जस्टिस गोविंद माथुर और जस्टिस मनीष माथुर की डिवीजन बेंच ने राज्य सरकार की ओर से दायर विशेष अपील को मंजूर करते हुए कहा कि प्रकरण में एकल पीठ के समक्ष ऐसा कोई मटेरियल नहीं था कि सीबीआई जांच का आदेश दिया जाता। सरकार की ओर से पक्ष रखते हुए महाधिवक्ता राघवेंद्र सिंह ने पूर्व में तर्क दिया था कि पूरी भर्ती प्रक्रिया पारदर्शी है, इसमें किसी प्रकार का आपराधिक कृत्य या षड्यंत्र शामिल नहीं है, जबकि एकल पीठ ने अपने आदेश में बिना किसी सबूत और जांच के ही भर्ती में भ्रष्टाचार करार दे दिया, जो सरासर तथ्यों के विपरीत और मनमाना है। महाधिवक्ता का यह भी तर्क था कि कुछ अभ्यर्थियों के मामले में परीक्षक से गलती हो गई थी, जिसे स्वीकार करते हुए ठीक कर लिया गया था और इसके बाद एकल पीठ के सीबीआई जांच का कोई औचित्य नहीं है। तो मिला जुला कर मामला यहाँ पर यह है कि अपने आदेश में कहा कि बिना जांच के ही किसी प्रकार की भर्ती प्रक्रिया में भ्रष्टाचार होने की बात आदेश में रिकॉर्ड के समक्ष कोई ऐसा मटेरियल नहीं था। कोर्ट ने कहा कि केवल इस वजह से सरकार की ओर से गठित कमेटी में जांच कमेटी सरकार के तीन अफसर थे और यह नहीं कहा जा सकता कि जांच निष्पक्ष नहीं होती। उल्लेखनीय है कि एकल पीठ के जस्टिस इरशाद अली ने गत एक नवंबर 2018 को शिक्षक भर्ती के प्रथम दृष्टया भ्रष्टाचार होने की बात कहते हुए सीबीआई के भर्ती मामले में पूरी चयन प्रक्रिया की जांच के आदेश दे दिए थे। साथ ही एकल पीठ ने कहा कि यदि सीबीआई जांच में शिक्षा विभाग के किसी अधिकारी की संलिप्तता आती हो तो सक्षम अधिकारी उसके खिलाफ नियमानुसार कार्रवाई सुनिश्चित करें। तो फ्रेंड्स, अब रुख करते हैं उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती परीक्षा में हुई कोर्ट की सुनवाई के बारे में। तो यहाँ पर दो मामले मैं आप आपको बताना चाहता हूँ। पहली बात तो यह है कि इलाहाबाद खंडपीठ में जो, जो सुनवाई चल रही है वो मामला कल दो बजकर पैंतालीस मिनट पर टेक ऑफ हुआ और इस पर कोर्ट के बंद होने तक सभी पक्षों ने अपनी अपनी बात रखी है। हालांकि ये सुनवाई आज नहीं होगी और अब ये सुनवाई तेरह फरवरी यानी कि कल सुबह सवा दस बजे से शुरू हो जाएगी, दस बजकर पंद्रह मिनट पर, और ये प्रक्रिया तब तक जारी रहेगी अब जब तक कि अंतिम निर्णय नहीं आ जाता है। उम्मीद ये लगाई जा रही है कि तेरह और चौदह फरवरी तक हो सकता है कि इसके बारे में कटाव से संबंधित जो अंतिम निर्णय है वो जज साहब के द्वारा ले लिया जाए। और इसी के साथ फ्रेंड्स, एक नया जो है केस जिसके बारे में डेट लग गई है लगभग छः सप्ताह बाद की। मामला यह है कि उनहत्तर हज़ार सहायक अध्यापक भर्ती परीक्षा का प्रश्न पत्र आउट होने के मामले में इलाहाबाद हाईकोर्ट ने राज्य सरकार से छह हफ़्ते में जवाब मांगा है। कोर्ट ने कहा कि याचिका आठ हफ़्ते बाद पेश की जाए। यह आदेश न्यायमूर्ति प्रकाश पहाड़िया ने प्रदीप कुमार सिंह व अन्य की याचिका पर दिया है। याचिका में भर्ती परीक्षा का प्रश्न पत्र लीक होने के आधार पर परिणाम और नियुक्ति पर रोक लगाने की मांग की गई है। याचिका पर अधिवक्ता योगेश अग्रवाल, अपर महाधिवक्ता अजीत कुमार सिंह व अपर मुख्य अस्थायी अधिवक्ता अमित मनोहर ने बहस की। तो मिला जुला के ये है कि जो कट ऑफ़ से संबंधित मैटर है, इसके बारे में तो अंतिम निर्णय शीघ्र ही आ जाएगा, लेकिन अभी भी इस भर्ती के कंप्लीट होने में लग रहा है कि थोड़ा सा वक्त लग सकता है। लेकिन फिर फ्रेंड्स, आप लोग अपना जो है उम्मीद, हौसला बनाए रखिए, क्योंकि भर्ती निश्चित रूप से कंप्लीट ज़रूर होगी। तो और इसी से संबंधित जो खबरें हैं वो अलग अलग न्यूज़पेपर में अलग अलग तरीके से जो प्रकाशित की गई हैं, और यहाँ पर जो भी उसकी लेटेस्ट अपडेट थी वो आपके, आपको प्राप्त हो चुकी है। और फ्रेंड्स, अब आगे बढ़ते हैं और यहाँ पर अब बात करते हैं बीएड के बारे में। तो बीएड 2019-20 के लिए इस समय फॉर्म भरे जा रहे हैं, ऑनलाइन आवेदन चल रहे हैं। और अगर आपने आवेदन नहीं किया है या फिर आप आपके घर में कोई ऐसा व्यक्ति है जो कि आवेदन करना चाहता है तो आवेदन करवा दीजिएगा। बीएड एंट्रेंस पहले ही दिन साढ़े पाँच हज़ार आवेदन हुए हैं। आपको पता ही होगा कि पहले दिन काफ़ी कम आवेदन होते हैं, इस लिहाज से यह काफ़ी संख्या अधिक मानी जाएगी। शैक्षिक सत्र 2019 से 21 में प्रवेश के लिए शासन ने एंट्रेंस की ज़िम्मेदारी इस बार रुहेलखंड विश्वविद्यालय को सौंपी है। तो अभी इस वर्ष जो बीएड है वो दो वर्षीय ही है, चार वर्षीय बीएड अगले वर्ष शुरू किया जाएगा, लेकिन ऐसा नहीं है कि दो वर्षीय बीएड समाप्त कर दिया जाएगा। चार वर्षीय बीएड और दो वर्षीय बीएड दोनों ही पैरेलल चलते रहेंगे। 11 फरवरी से 11 मार्च तक आवेदन प्रक्रिया चलेगी। सोमवार सुबह करीब 10 बजे से पहले वेबसाइट ओपन कर दी गई। टोल फ्री और प्रोफेसरों के मोबाइल पर फोन कर छात्र जानकारी जुटाते रहे। इसी के साथ फ्रेंड्स अब बात करते हैं असिस्टेंट प्रोफेसर भर्ती के बारे में। तो यहाँ पर 11 फरवरी तक जो साक्ष्य थे अभ्यर्थियों के द्वारा उपलब्ध कराए जाने वो उपलब्ध करा दिए गए हैं और अब इस पर आगे जो जाँच होनी है वो प्रक्रिया अब आगे बढ़ेगी। आपको पता होना चाहिए कि जो 12 जनवरी 2019 को परीक्षा हुई थी तीसरे चरण की, तो उसमें ये आरोप लगाया गया था कि एग्जाम शुरू होने से पहले ही पेपर आउट हो चुके थे और बाद में कन्नौज के सेवानिवृत्त जज सुभाष चंद्र बोस की अध्यक्षता में एकल और तथ्यात्मक अन्वेषण समिति इस प्रकरण की जाँच कर रही है। सोमवार तक इस समिति को प्रदेश भर से लिखित और मौखिक में बहुत सारे साक्ष्य प्राप्त हो चुके हैं। हिंदी विषय पर अभी कोई फैसला नहीं लिया गया है। हिंदी विषय के प्रश्न पत्र में एक ही गाइड से अधिकांश प्रश्न लिए जाने का गंभीर आरोप है। अभ्यर्थियों ने इसे प्रश्न पत्र आउट होने जैसा बताते हुए विरोध जताया था, जिस पर चेयरमैन ने जाँच का आश्वासन दिया था। यूपीएचईएससी की ओर से यह प्रकरण अभी कमेटी के समक्ष रखा ही नहीं गया है। मतलब यह है कि सचिव वंदना त्रिपाठी का कहना है कि न्यायिक जाँच में कौन कौन से साक्ष्य दिए गए यह गोपनीय है, लेकिन इतना ज़रूर है कि जाँच रिपोर्ट पर जल्द ही कोई फैसला लिया जाएगा। यानी कि अभी कुल मिला जुला कर ये है कि विज्ञापन संख्या सैंतालीस के अंतर्गत असिस्टेंट प्रोफेसर की जो भर्ती परीक्षा है, इसका परिणाम आने में वक्त लगेगा, क्योंकि कुल मिला के तीन चरणों की, की जो परीक्षा हुई थी उसमें सभी चरणों के बारे में जब उत्तर माला जारी हो जाएगी तो उसके बाद ही परिणाम जारी होंगे। फ्रेंड्स, आगे बढ़ते हैं और बता दें कि कल होगी भर्ती 2016 की, दरोगा भर्ती 2016 की शारीरिक परीक्षा। उप निरीक्षक नागरिक पुलिस पुरुष महिला व अन्य समकक्ष पदों पर सीधी भर्ती 2016 की ऑनलाइन लिखित परीक्षा में पास तिरासी अभ्यर्थियों की अभिलेखों की जांच व शारीरिक मानक परीक्षा 11 फरवरी को लखनऊ पुलिस लाइन में हुई। इसमें अनुपस्थित अनुपस्थित अभ्यर्थी को अंतिम मौका 12 को दिया जाएगा। 11 व 12 की परीक्षा में सफल अभ्यर्थियों की शारीरिक दक्षता परीक्षा दौड़ 13 को पैंतीसवीं वाहिनी पीएससी नगर महानगर लखनऊ में होगी। तो फ्रेंड्स, ये थी आज की खबरें और ये थे आज के सारे अपडेट। तो उनहत्तर हज़ार उनहत्तर हज़ार के बारे में तो आपको पता चल ही गया होगा कि अब अभी सुनवाई जारी है कट ऑफ मामले में और निश्चित रूप से कल या परसों यानी कि तेरह या चौदह फरवरी तक इसका जो है अंतिम परिणाम सामने आ सकता है। तेरह फरवरी को दिन में सवा दस बजे से ये सुनवाई शुरू होगी, हो सकता है कि दिन भर ही सुनवाई चले। तो फ्रेंड्स, रहिए ना बेखबर और बने रहिए हमारे साथ। खबरों की जो सत्यता होती है उसकी जांच करने के पश्चात ही चैनल पर प्रसारित की जाती है। चैनल पर अगर आप पहली बार हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। इस समय थोड़ा सा व्यस्तता के कारण जो न्यूज़ है फ्रेंड्स उसको आने में थोड़ा वक्त लग रहा है, मतलब थोड़ा सा टाइम हो जाता है, तो इसके लिए आप लोगों से क्षमा प्रार्थी हूँ। लेकिन आप सभी के सहयोग और प्यार के लिए आपके प्रति बहुत बहुत आभार व्यक्त करता हूँ, बहुत बहुत धन्यवाद व्यक्त करता हूँ। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए आज्ञा दीजिए। नमस्कार, जय हिंद।